आप देख रहे हैं Samyak India TV. जय भीम, जय भारत सभी साथियों को, और मैं पुनः स्वागत करता हूं Samyak India TV में आप सभी का। और आज हम एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ फिर मौजूद आप लोगों के बीच में हुए हैं। एक बहुत अच्छी जानकारी आज छपी है नव भारत टाइम्स में कि गांधी जी मेहरौली गए थे, कुतुब मीनार गए थे। और इस जानकारी के आगे मैं जानना चाह रहा था, क्योंकि मुझे ऐसी जानकारी प्राप्त हुई सम्यक प्रकाशन के माध्यम से कि बाबा साहब भी कुतुब मीनार गए थे, मेहरौली गए थे। तो हमारे साथ आज मौजूद हैं हमारे ज्ञान के चक्षु, जो हमारे बार बार हम खुलवा मतलब खुलता है, जिनसे हमारे ज्ञान प्राप्त होता है, Bauddhachrya Shanti Swaroop Bauddh जी। तो मैं उनसे जानना चाहूँगा कि बाबा साहब क्या गए थे मेहरौली कुतुब मीनार, और क्या कारण रहा उनके जाने का, इसके पीछे जानकारियों का हम जानेंगे Bauddhachrya Shanti Swaroop Bauddh जी से। स्वागत है सर।
पहले तो Samyak India TV के लिए धन्यवाद। और दूसरा रही बात कुतुब मीनार की, जो मेहरौली की पहाड़ी पर स्थित है। मेहरौली जो नाम है वो कैसे पड़ा, पहले लगे हाथ तो ये भी जान लें कि कुतुब मीनार जिस पहाड़ी पर स्थित है, ये अरावली पहाड़ जो गुजरात से शुरू होता है, राजस्थान होते हुए या दिल्ली में पहुंचकर समाप्त हो जाता है। आप अब जब Delhi University जाएंगे वहाँ कहीं कहीं पहाड़ियाँ हैं, फिर यमुना नदी आ जाती है। वो यमुना नदी की घाटी के उधर जो हमारा शाहदरा है, गाजियाबाद है, वहाँ पर पहाड़ नहीं है। तो ये पहाड़ी अरावली Delhi University के पास आके समाप्त हो जाती है। तो अरावली महाअरावली, तो महाअरावली को मेहरौली कह दिया गया प्रचलन की भाषा में। वहीं पर यह कुतुबुद्दीन ऐबक की बनाई हुई कुतुब मीनार है। ऐसा संदर्भ मिलता है। ये दो किताबें हैं, एक मेरे पूज्य गुरु लेखक तत्वलीन स्वरूपचंद बौद्ध जी, उनकी ये किताब है दिल्ली का दलित इतिहास कुछ अनछुए प्रसंग। ये गुरुजी हैं स्वरूपचंद बौद्ध जी, जिनसे हमने बहुत कुछ सीखा। इसके अलावा बाबा साहब के अंग संग रहे उनके एक one of the best associate, जिनका नाम शंकरानंद शास्त्री है, उनकी किताब है ये युग पुरुष बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव Ambedkar जीवन संघर्ष एवं राष्ट्र सेवाएं। ये दो किताबों की साक्षी ये है कि 1945 में जब भारतवर्ष में द्वितीय विश्व युद्ध समाप्ति की ओर अग्रसर था, तभी इस देश की स्वतंत्रता की भी आवाज़ गूंजने लगी थी। बाबा साहेब डॉक्टर Ambedkar के पास एक डिपार्टमेंट था, वर्क्स डिपार्टमेंट वो क्योंकि आर्थिक संकट में चल रहा था देश, तो इसलिए उसको लॉकअप किया गया था और शंकरानंद शास्त्री जी की नौकरी चली गई। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के पास वो आए और कहने लगे कि अब मैं तो रोड पर आ गया, बाबा साहब अब आप ही मेरे मुक्तिदाता हैं, आप ही मेरे मार्गदाता हैं, आप ही कोई अब मेरा कुछ उपाय करें। बाबा साहब ने कहा कोई चिंता नहीं है, करेंगे, वो भी करेंगे, जब पहले किया था तो अब भी करेंगे। ये बात दिसंबर 1945 की है। बाबा साहब ने उनको एक विशेष काम से वहां भेजा पंजाब। पंजाब भेजने की वजह यह थी कि शास्त्री जी ने बाबा साहब से एक बार कह दिया कि जिस प्रकार से मदन मोहन मालवीय ने बनारस में विश्व हिंदू अपना विश्वविद्यालय खोला है, हिंदू विश्वविद्यालय बनारस में, तो आप भी इसी तरीका को कुछ बनाएं।
बनारस हिंदू।
कहना ठीक है, मैं बना सकता हूं, जनता के बीच में भी जा सकता हूं, राजे रजवाड़े और बड़े बड़े महापुरुषों से धन ला सकता हूं, मगर पहले हमारा इनिशियल अमाउंट हम अपने समाज से इकट्ठा करेंगे, तब बाद में करेंगे। तो उन्होंने शंकरानंद शास्त्री जी को रसीद बुक एक छपवाई थी, वो दे करके पंजाब भेजा था। पंजाब में चंडीगढ़ जा करके, क्योंकि वो वहाँ बहुत दिनों तक आर्य समाज का काम कर चुके थे, नौकरी भी कर चुके थे, वो उनका परिचित इलाका था। कुछ बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के दीवाने लोग थे, अधिकारी लोग थे, तो वो वहाँ गए और वहाँ से जब वो आए बाबा साहब के पास में तो ग्यारह हजार का कलेक्शन करके लाए और बाबा साहब को जब वो कलेक्शन दिया तो बाबा साहब ने कहा बहुत अच्छे दिन आए हो शास्त्री तुम, कल हमारा पिकनिक पे जाने का प्रोग्राम है, तुम भी चलोगे क्या? कहले बाबा साहब कहाँ जा रहे हैं? कहने लगे हम कुतुब मीनार का जो गार्डन है वो बड़ी तारीफ हमने सुनी है, हम वहीं चलेगा, आप भी चलिए। तो अगले दिन सात दिसंबर 1945 को सुबह सुबह शंकरानंद शास्त्री जी बाबा साहब की कोठी पर पहुंच गए। थोड़ी दूर पर ही उनका घर था। बाबा साहब 22 पृथ्वीराज रोड पर रहते थे और ये आर के पुरम में रहते थे, सरकारी कॉलोनी में। वहां जब पहुंच गए तो खाना तैयार हो रहा था। बाबा साहब जाकर के गाड़ी में बैठ गए। गाड़ियां भी दो थीं, एक गाड़ी में बाबा साहब की कुर्सी रखी गई और दूसरे लोग बैठे, और एक गाड़ी में बाबा साहब और माई जी और शंकरानंद शास्त्री जी ने बैठना था। मगर शंकरानंद शास्त्री और माई जी अंदर से जब नहीं आई तो बाबा साहब को जिज्ञासा हुई, अरे क्या हुआ बाबा, अरे तुम इधर ही लेट करेगा तो उधर क्या नजारा देखेगा। तो बाबा साहब अपनी गाड़ी से उतरे और जब अंदर गए तो पता चला कि अभी नाश्ता तैयार नहीं है। अरे बाप रे बाप, खाना ही नहीं है तो वहां क्या भूखा रहे, लाइए सामान मैं भी कुछ करता हूं। तो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर आलू छीलने लगे।
अच्छा।
आलू छीलने लगे बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर। तो ये शास्त्री जी लिखते हैं कि जब बाबा साहब आलू छील रहे थे उनको देख करके मैं भाव विभोर हो गया, आंसुओं में मैं तर हो गया मेरा सारा चेहरा, ये देखकर कि दुनिया का इतना महापुरुष मुझको इतना चाहता है कि मेरे लिए नाश्ता बनाने में भी वो सहयोग कर रहे हैं। तो बड़ा भावुक पल था, बड़ा भाव विभोर करने वाला पल था। बाबा साहब ने और माई जी ने मिलकर के और उनका जो अपना एक रसोईया था उनने मिलकर के वो नाश्ता तैयार किया, अल्पाहार तैयार किया और फिर वो गाड़ी में बैठ करके कुतुब मीनार गए। कुतुब मीनार जिस रोड पर बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की कोठी थी, बाईस पृथ्वीराज रोड, आजकल बाईस पृथ्वीराज रोड जहां खत्म होता है वहीं से अरविंदो मार्ग आरंभ होता है और वही अरविंदो मार्ग जहां खत्म होता है उसी रोड के बिल्कुल लास्ट में कुतुब मीनार। तो बाबा साहब जब वहां गए तो उनके साथ तो थोड़े से लोग गए थे। थोड़ी देर बाबा साहब कुतुब मीनार के सामने जो बहुत सुंदर ग्रीनरी थी, बाबा साहब गार्डनिंग के बड़े बेहतरीन जानकार थे। उन्हें जब ये अपनी कोठी मिली थी बाईस नंबर पृथ्वीराज रोड, वो तो भूत बंगला थी, मगर बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि अरे हमारा सारा जिंदगी भूतों से जूझने में निकल गया, हम तो यहीं रहेंगे। और जब वो उस कोठी में रहे, उसको उन्होंने डेकोरेट कराया, रेनोवेट कराया, सुसज्जित कराया, मगर उसके बगीचे को उन्होंने अपने कौशल से, अपने पराक्रम से, अपने गार्डनिंग ज्ञान के बल पर इतना सुंदर बनाया कि वो दिल्ली का best bungalow of the Delhi का अवार्ड मिला, जो सरकारी अवार्ड होता था। और शास्त्री जी लिखते हैं कि उस उस बंगले में कई फिल्मों की शूटिंग भी हुई थी। तो गार्डनिंग की कला से पूरे तरीके से वाबस्ता बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने जब कुतुब मीनार की गार्डनिंग देखी तो बड़े प्रसन्न हुए। मगर एक वहां बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को चौंकाने वाली घटना यह हो गई कि अभी तो उन्हें वहां पहुंचे हुए घंटा भी नहीं हुआ था कि वहां उनके प्रशंसक वहां आने लगे। बाबा साहब के वहां पहुंचने का समाचार आसपास के गांवों में वो जंगल की आग की तरह फैल गया और लोग बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के दर्शन करने के लिए, उनको देखने के लिए, उनको सुनने के लिए कितने तत्पर रहते थे। इस बात से पता चलता है कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर, ये 1945 की बात है, सात दिसंबर की, मौसम सर्दी का था, मगर उनके लाडो सराय, नेब सराय, मेहरौली गांव प्रॉपर, क्योंकि ये जो कुतुब मीनार तो मेहरौली प्रॉपर गांव से कोई डेढ़ किलोमीटर इधर है, वो वहां से चिराग दिल्ली, आपका देवली गांव, ये इस तरीके के सब जगह के लोग, यूसुफ सराय, हुमायूंपुर, तो ये वहां से लोग बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के दर्शन करने के लिए, उनके विचार सुनने के लिए वहां पर इकट्ठे हो गए। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को बड़ा आश्चर्य हुआ, कहने लगे बाबा इधर तो हम कुछ देर के लिए आराम करने आए थे, ये लोग तो इधर भी आ गए, इन लोगों को बताया कौन, इन लोगों को बताया किसने? तो एक वहाँ चौधरी किशन लाल थे मेहरौली के, उन्होंने कहा साहब गुस्ताखी की माफी, अगर आप मेरे गांव में आवे और मैं किसी को ना बताऊं तो ऐसा कैसे हो सकता है। तो ये बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के साथ में एक उनके मित्र जोशी भी गए थे। वो शास्त्री जी ने लिखा है कि जोशी जी ने वहां उनको कहा था कि मुझे तो बड़ा अच्छा लग रहा है डॉक्टर साहब, कि मैं तो ये समझता था कि आपको महाराष्ट्र के लोग ही आप पर जान छिड़कते हैं, मगर आज ये साबित हो गया कि सारा भारत आप पर जान छिड़कने को तैयार है। कि मुझे भी नहीं पता था कि अप्रत्याशित रूप से आपके जानने वाले, आपके मानने वाले इतनी भारी संख्या में यहाँ खड़े हो जाएंगे, तो यहाँ आकर के आपके स्वागत में जुट जाएंगे। वो लोग आए थे, गरीब लोग थे, पैदल चल के आए थे, बुरा हाल था, मगर बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को देखते उनकी सारी थकन भाग गई। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने बताया, लोगों ने कहा कि बाबा साहब जब आप यहाँ आए हैं तो हमारा ज्ञान प्रकाश कीजिए, कुछ अपने विचार से हमें जरूर लाभान्वित कराइए। तो बाबा साहब ने कहा ऐसा क्या, अच्छा चलो। अभी क्या है कि वो अंग्रेजी सरकार का सूरज डूब रहा था और नए भारत नई सरकार बनने की चर्चाएं जोरों पर थी। ऐसे माहौल में बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने जो अपने विचार व्यक्त किए बड़े प्रेरित करने वाले हैं। ये बाबा साहब का मेहरौली का भाषण अन्यत्र नहीं मिलेगा, ये शास्त्री जी ने ही दिया है अपनी किताब में। मैं आपको इसे पढ़ के सुनाऊंगा, शायद आप बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के उस तड़प को, बाबा साहेब डॉक्टर की उस पीड़ा को जान सकेंगे जो पल पल उनका पीछा करती थी। बाबा साहब कहते हैं, यह मैं यहाँ पर दो तीन घंटों के लिए आराम करने के लिए आया था, आप लोगों को देखकर मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई। आप लोगों को मैं ये बताना जरूरी समझता हूँ कि दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हो गया है। अब जैसा मेरा विचार है, भारत की राजनीतिक परिस्थिति में आमूलचूल परिवर्तन आने वाला है। भारत को संभवतः स्वतंत्रता मिल जाएगी, लेकिन स्वतंत्रता में हमारे लिए क्या होगा, ये एक बड़ा प्रश्न मेरे सामने मुंह बाए खड़ा है। स्वतंत्र भारत में हम भी स्वतंत्रता स्वतंत्रता पूर्वक समान नागरिकों की भांति रह सकें और भारत के शासन में हमारा भी कोई स्थान हो, मैं इसी के लिए संघर्षरत हूँ, संघर्ष कर रहा हूँ। अछूतों की सभी जातियों को चाहिए, सभी जातियों को चाहिए कि वे आपस में हिंदुओं की भांति भेदभाव ना करके सभी एक जगह इकट्ठे होकर अपने हक, अधिकार और हितों के लिए संघर्ष करें। मैं बड़ी कठिनाई से इस उद्धार की नाव को यहाँ तक लाया हूँ। मैंने जिन कष्टों को सहन किया और जिस प्रकार विरोधियों का मुकाबला किया उसे आप सब जानते हैं। मैंने अपने लोगों को जो अधिकार दिलाए हैं उनके पीछे हमारे और आप सभी के साहस, सहयोग, एकताबद्ध संघर्ष की कारण है। संघर्ष ही हमारा जीवन है। हमारे अधिकारों के पाने और सभी मिले अधिकारों की रक्षा करने के लिए हमें लंबी लड़ाई लड़ाई लड़नी पड़ेगी। यह लड़ाई किस प्रकार की होगी, मैं इसके बारे में आपको फिर कभी बताऊंगा। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का ये ऐतिहासिक भाषण ये साबित करता है कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने अपने जीवन में जो कुछ भी प्राप्त किया मात्र संघर्ष के बल पर प्राप्त किया। आज के नेताओं ने ये चरित्र छोड़ दिया, अपने मुक्तिदाता का ये संदेश भूल गए, वो दुश्मनों के तलवे चाटने लगे और बाजार में जाकर के, मंडी में जाकर के बिकने के लिए खड़े होने शुरू हो गए। इसलिए आज समाज की दुर्गति है। बाबा साहेब आपका मेहरौली जाना, आपका कुतुब मीनार पे जाना और इस प्रकार का संदेश देना इस समाज को एक नई ऊर्जा देने का काम करेगा। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर जब कुतुब मीनार गए थे, वो तो 1945 में गए थे, मगर अपने जीवन से एक सप्ताह पहले, छह, छह, छह या पांच दिन पहले भी वो मेहरौली गए थे। कुतुब मीनार की जड़ में एक जगह है अशोका बुद्धा मिशन, ये उस जगह का नाम है, बुद्ध विहार है। महायानी बुद्धिस्ट लोग उसको चलाते हैं। वो एक बनते महावरो हुए हैं, कंबोडिया के बनते थे, बहुत सीनियर बनते थे। हमें तो उनका बड़ा आशीर्वाद प्राप्त होता था। वो उनको एक जगह चाहिए थी दिल्ली में कोई बुद्ध विहार के लिए। नेहरू जी के पास गए कि नेहरू जी आप हमको कोई एक जगह दीजिए ताकि हम बुद्ध की प्रतिमा रखकर अपने धार्मिक कार्यक्रम कर सकें। नेहरू जी ने बहुत तरफ तरफ नजर दौड़ाई और बंते जी को कहा आप भी कोई जगह देखो, मैं भी देखता हूं, मैं अपने लोगों को भी बोलता हूं। तो वहां पर जो आज आप देखते हैं ना, एक महावीर स्वामी जी की एक पत्थर की बहुत बड़ी मूर्ति एक पहाड़ पर रखी है, वो नीचे बिल्कुल उसके सामने अशोका बुद्ध, अशोका बुद्धा मिशन है और बाहर नेहरू ब्रिगेड का भी एक बोर्ड लगा हुआ है। वो जगह उन्होंने, नेहरू जी ने उन भंते जी को दी। वो कोई पुराना एंशिएंट मोन्यूमेंट है, वो अभी भी जो वहाँ मूर्ति रखी है भगवान बुद्ध की, किसी नई बिल्डिंग में नहीं है, नए बुद्ध विहार में नहीं है। वो पुराना जो मेहराब होते थे, बड़े बड़े खंबे होते थे, मोटी मोटी दीवारें होती थी, उस तरीके का वो बुद्ध विहार है, उसी में मूर्ति रखी है। तो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर अपने परिनिर्वाण से पूर्व शायद चार तारीख को वो इस अशोका मिशन में गए थे, वो भी मेहरौली में पड़ता है और वहां पर दलाई लामा भी आए थे। दलाई लामा जी ने उस समय बड़े प्रसन्नता का विषय है, बड़े गर्व का विषय है, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को जब वहां उन्होंने संबोधित किया था तो उनको बोधिसत्व कह के, now Bodhisattva Doctor Ambedkar is present among us, it is a matter of great pride. ये दलाई लामा ने, जो संसार के सबसे बड़े बौद्ध नेता, संसार के सबसे अधिक चर्चित बौद्ध नेता, उन्होंने मेरे मुक्तिदाता को उनके जीवन काल में बोधिसत्व कहा। ये उनके सम्मान की बात थी। यद्यपि बाबा साहब को लिविंग बोधिसत्व की उपाधि 25 मई 1950 को कोलंबो के एक विश्व सम्मेलन में, विश्व बौद्ध सम्मेलन में, जिसे वर्ल्ड बुद्धिस्ट फेलो के नाम से जानते हैं, उसमें दिया जा चुका था। तो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का इस कुतुब मीनार से, मेहरौली से क्या संबंध है, ये हमने आपको बताया। और बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का आप देखेंगे, जो दिल्ली में जब आए थे तो एक दिन पिकनिक के लिए ओखला भी गए थे। ओखला आज की तरह वहाँ ये जो फन एंड फूड वगैरह सब चल रहे हैं ना, ऐसा कुछ नहीं था। बहुत मुश्किल से कोई पिकनिक स्पॉट होता था। Okhla was the leading picnic spot at the time of Baba Saheb. उनके समय में सबसे सुंदर पिकनिक स्पॉट था। बाबा साहब जब वहां गए थे, वो भी एक बताने लायक घटना है। जब वहां पर गए तो अपने घर से कार में माई साहब गई थी, माई साहब का भाई बालू भी गया था और भी कई लोग गए थे। और वह बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने वह फिशिंग की थी, उन्होंने मछली पकड़ने का काम किया था। बाद में उन मच्छियों को, क्योंकि बाबा साहब मछली खाने के बड़े शौकीन थे, उनकी एक खास छोटी सूखी मछली होती थी, उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा। हमेशा जब भी वो महाराष्ट्र जाते थे उसकी चटनी अपने खाने के साथ जरूर शामिल करते थे। वो चटनी वहां के लोगों ने मुझे भी खिलाई, ये कहकर कि बाबा साहब की पसंदीदा ये प्रिपरेशन है, आप इसको टेस्ट कीजिए। मैंने की टेस्ट। तो साथियों, बाबा साहब ने जब वहां फिशिंग की, बनाकर खाया, तो अगले दिन के हिंदू अखबारों में क्या छपा, हिंसक अंबेडकर। अरे क्या हिंसा कर दी डॉक्टर अंबेडकर ने कि उन्होंने ओखला जाके मच्छियां मार के खाई। ये जब अगले दिन ये अखबार बाबा साहब की कोठी पर आया तो सबिता अंबेडकर ने भी वो अखबार पढ़ा। उनको दिल्ली वाले जो गए थे बाबा साहब की प्रशंसा में, उन्होंने वो अखबार दिया और उन्होंने वो अखबार पढ़ा। तो एक चांदी वाला थे, बहुत बड़े पत्रकार थे, बाबा साहब के ऊपर बड़े आसक्त थे, बहुत लट्टू थे, उनसे प्रभावित थे और बाबा साहब की कवरेज लेने अक्सर आते थे। उस दिन भी वो आए हुए थे। अब माई साहब का तो गुस्सा उस चांदी वाले पर ही फूट गया। अरे चांदी वाला, ये तुम्हारा अखबार क्या लिखता, देखो डॉक्टर अंबेडकर ने मछली मार के खाया, वो हिंसक हो गया। तुमको पता नहीं कि उधर कलकत्ता में जो जितना बड़ा रईस होगा उसके घर में उतना ही बड़ा जलकुंड होगा, एक सरोवर होगा, एक तालाब होगा, एक बावरी होगी, और उसमें वो क्या करते हैं, मछली पालते हैं। वो ब्राह्मण जितना बड़ा ब्राह्मण होगा उसके घर में उतना बड़ा कुंड होगा, उतनी उत्तम कोटि की मछली होगी। वो काय के लिए पालते हैं? वो खाने के लिए पालते हैं। और देखना, मुझे सारा मालूम है कि ब्राह्मणों ने क्या क्या खाया, सारा बताना पड़ेगा क्या मुझको। तो ये बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के पावन स्मृतियां ये ओखला पिकनिक स्पॉट से जुड़ी हुई हैं। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर।